सब नेटवर्क क्राइम वर्ड को सब्सक्राइब गरें बेल आइकन दपाएं और अपदेट पाएं अवर्क के लिएकपन भाएं ओखाएं आप नहुआ को सम्सक्राइब इस अजा आप बहुआ झाएंinquर मर्क करन अजयू झाओत आएलो चू़्ड कि अश से जड बखाएंुर अव्र्क कारइब मÁL potrzeषतू हैं प्रबग्वर्क कि ने खिए ग्हुट्च हैं। माल ये! श्वेता, ये हमारा शोटा सा गर एक चीज की कमी थी तुम्हारी आज वो भी पूरी हो गई एक बात कहूं मेरे लिए ये घर महल से भी पढ़कर है क्योंकि ये मेरा घर है और वैसे भी तुम्हें इस घर को इतने प्यार से इतने चाव से सजा है कैसे लगता ही निये कि यहां कभी कोई और अदा ही निये क्योंकि अढ़ाए चैसाए क्योंकि जो फिंग क्योंकि आजाए क्योंकि उख़़गग क्योंकि बार्ण यह यह दिवारत नहीं उचड़ी हो इसे क्यों है? ऐसा लगता है यहां पर तस्वीर थी, है ना? यहां? देखो ना, ऐसा लगता है जैसे आज ही किसी नहीं यहां से तस्वीर उता रहे हो किस की तस्वीर थी? तस्वीर ने थी, पेंटिंग थी तो हटा क्यों थी? तुम खामा खामे पेंटिंगे पिछे पड़ गई हो पेंटिंगे रंग फीगे पड़ गए थे इसलिए उतार दी राखीश, मैंने ही चाहती कि मेरे आने के पाथ तुम्हारे घर में या तुम्हारी जिन्तगी में कोई ऐसे निशान पाकी रहे जो हमेशे आखों के सामने खटकते रहे मैं जानता हूं श्वेटा कि तुम मुझसे बहुत प्यार करते हूं और इसलिए तुम्हे अपनी करोड़ो की प्रॉपर्टी ठोकरा कर तुम्हारे पास आई हूं ताकीश मैं तुम्हारी प्यार के खाते सब कुछ परताश कर सकती हूं बसे एक चीज़ नहीं और वो है ठोका जूट अज़ प्रॉट अज़ प्रॉट कॉट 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 इस टोर में यह कबाट का रहा हूं यह प्रॉट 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 यह हमारी मालिकन का फोटो है मालिकन सहाब की धरम पत्नी यह बंगला यह रुपया पैसा यह गाड़ी सम मालिकन का ही तो है प्रॉट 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 तो अब कहा है तुभारी मालिकन उनकी शादी के तीन-चार दिन के बाद में उनका खून हो गया खून? किसने किया उनका खून? साहब छोटे मालिक आये है छोटे मालिक? वही रंजीत बाबू रंजीत बाबू? उन यह क्यों आया है? तुम? तुम यह क्यों आये हो? आना तो नहीं चाहता था रापिश लेकिन मेरी अंतरात्मा मुझे यह आखिच लाई ओ तुम्हे अपनी गलती का एसास हो चुका है? गलती मैंने नहीं गलती तो मेरी बहन ने की थी जो तुम जैसे इनसान के साथ शादी की मैं जानता था राकेश कि तुम दॉलत के लिए मेरी बहन से प्यार करते थे और दॉलत के लिए ही तुमने उससे शादी की और उसके बाद उसका कतल कर दिया अपना रंजीद मैने रश्मी का खून नहीं किया और यह बात साभीत हो चुकी है साभीत हो जाने से जूट सच नहीं हो जातागा मिस्टबाकेश घानता हू। सारा शहर जानता है कि तुम इने रश्मी का कोई कियाधा रजीद अगर आप भी तुम समझते हो कि मैं रश्मी का कातिल हूँ तो तुम यहां क्या लेने आया हूँ मैं कुछ लेने नहीं तुम्हें कुछ देने आया हूँ तुम जैसा इंसान किसी को दोके के सिवा क्या दे सकता है लेकिन मैं तुम्हारे जैसा नहीं क्या मतलब है तो मतलब ये कि तुमने मेरी बहन से शादी करके उसकी सारी प्रॉपेटी तो हासिल कर ली लेकिन वो तीन करोड रुपे के हीरे जो हमारे अंकल सिज बैंक में हम दोनों भाई बैंक के लिए छोड़ गए थे वो बाकी है अब है तीन करोड के हीरे मैं ज्यादा तो यहीरे अपने पास रख सकता था और तो मैं खबर तक नहीं लगती लेकिन रश्मी का हिस्सा मैं रख लूँ ये मेरे दिन में बवारा नहीं किया इसलिए मैं यहीरे श्मेता तो तो आखिरकार तुमने दुसरी शादी खरी ली रश्मी के प्यार की माला जो तुम जपा करते थे वो आखिर तूटी गई रंजीत मुझे तुमारे हीरे नहीं चाहिए तुम इसी वक्त जा सकते हो लगता है तुमारे इस नई धरम पत्नी के पास इन हीरों से भी ज्यादा दॉलत है तुम इसका अंजामी वही नहीं जो जो रश्मी का हुआ था रंजीत तुम हज से जदा आगे बढ़ रहे हो देखो मैं तुमें नहीं जानता लेकिन आज तुम मेरी बहन की जग़ परो अजर तुम्हाई जगे रश्मी होती तो हीरे मैं उसे देता लेकिन आप ये हीरे मैं तुम्हारे आवाले करता हूँ लेकिन अपने इस भाई की एक बात तुम हमेशा याद रखना हो कि ये शक्स जो तुम्हारा पती है वो खूनी है हाथ त्यारा है और दौॉलत को बाने के लिए वो कुछ भी कर सकता है RANJEET SHMETHA मेरी बातों सुरो मेरी बात सुरो । अब कहने के लिए बच्छाई कह राकिर जो कुछ भी कहना थो पहले कहा होता नァ SHMETHA मैं कैछ से मही कैसे तुम कैसे कहते के तुमने अपनी पहली मैंने किसी का खून नहीं किया है पागल था, रंजीत पागल है वो उसे नफरत काता है लेकिन तुम तर रश्मी से प्यार करते थे और प्यार कब वही खता ना खेल, तुमने मेरे साथ खेला भाई कि यह मैं से कित तफाग है कि वो भी मेरी तरह तरोडो की मालकिन थी तुम मुझ पर और मेरे प्यार परश्यक कर रही हूँ तुम ही ने मुझे मजबूर किया तुम ही ने मुझे मजबूर किया तुम परश्यक कर ले तुम्हारा भी दोका दे सकता है मैं एटियू रागिश्यू मैं एटियू तुम्हारा तुम्हारा जाला किस तरह? बैया, मुझसे बात बड़े बोलोगे जुम्हाराएप्यू मैं की बात बादि एटिए बात्यू अब बताओ तो क्या बात है, क्या हुआ? धोका धोका हुआ है मेरे साथ भाईया वो रकीश उसने मुझ बता है नहीं कि उसके पहले पी शादी हो चुकी वह राकीश शादी शोता है? आइड़न बिलिव इट हाँ भाईया यले बात है कि शादी के कुछ दिनों बात ही उसकी पतिगा खून हो गया लेकिन भाईया सारे लोग यह कहते है कि उसने दौलत की लालच में अपनी पतिगा खून किया उस ही ले तुमारा दिन क्या कहता है? तिल कुछ भी कहें लेकि दिमार तु यह कहता है कि वो फ्रॉड है अकर उसके मन में चूर नहीं था तो उसने मुझसे चूट क्यों बोला तो तुम्हें भी उस पर शक है क्यों? नहीं होना चाहिए हो सकता है तुम्हारा शक बेबुनार यह भी हो सकता है कि उसना अपने पत्में रहन ना के और यह भी हो सकता है कि अपनी प्यास से मजबूर हो को तुमसे चूट को लाँ भाया आपको हो क्या क्या है कल तक आप जिस आप में के खिलाफते आज उसी की धर्वतारिक करे यह तुम्हारा पती है नहीं लवजुस्तों माँच अरी साथ से एक बोका हो जोना चाहिए हो से जोगी जी में साथ साथ की गाड़ी आनी है कहीं बाहर गाएंगे जी में साथ साथ बाहर गया है आपके लिए चिठ्ठी दे गया है जी में साथ सारी सूइधाद मैं तुम्हें लेने आता मकर गौरांग आगया और जबर्दसी मुझे अपने मुजिकल शो के लिए ले जा रहा है वो तुम्हें भी ले जाना चाहता था मगर मुझे पता है कि तुम्हें मुजिक में कोई इंट्रेस नहीं है खाना का लेना और सो जाना मुझे शायद लॉटने में काफी देर हो जाएगी कर तुम्हें कर दो और झाल झाल अजतंपः लॉपीं पाल लॉपी जोकी दोकी जो गे! जो गे! क्या हुआ मेडम? क्या हुआ? वो उपर कमरे में एक निकाब फ़ूर उसके हां में खंजर है मुझे मार दाला चाहता जा दे खुलो! सुपेता? तुम? क्या हुआ? तुम? क्यों? क्या हुआ? तुम तो देर से आने वाले थे ना? हाँ, मगर फ्रोग्राम में गड़बड होगी इसलिए में घर वापस आ गया मगर तुम जीत क्यों रहे थी? मेरी कमरे में एक नकापूश मुझे मार डाला चाहता था क्या? हाँ, हाँ और उसके आद में एक बड़ासा बड़ासा नकाशीदार खंचर पीता नकाशीदार खंचर? ऐसे खंचर से तुम आलकेंता फून हुआ था होगी? तुम अंदर चाहूँ शैप मैं उस नकापूश को चानती हो रागी उसकी आँखे मुझे चानी पहचानी लगी अच्छा? शायद यह वही है जिसने तुम्हारी पहली पतनी का खुंखिया और अपर मेरी चान लेना चाहता है अच्छा तुम्हें मार्ग उसे क्या मिलेगा? तुमसे क्या दुश्मनी हो सकती है? इस बात का पता तो पुलिसी लगाएगी ना राकेश अच्छा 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 तुमसे क्या मिलेगे तुमसे राकेश तुमसे आपका यह ख्याल है श्वेदा जी कि कल रात एक नकाप पोश्च आपके घर आया उसने आपकी जान लेने की कोशिश की और फे अचानक से वो गायव हो गया यह मेरा ख्याल नहीं है यही आकिकत है श्वेदा जी ये भी हो सकता है कि वो नकाब पोश्ट कोई कातिल नहों कोई चोर रहा हो और आपके जागने पर उसने आपके उपर कातिल आना हमिला करने की कोशिश की हो चोर इस तरह हाथों में खुला वो खंजार लेकर नहीं आते वो मुझे मारना चाहता था वो मुझे मारना चाहता है कि रात को किसी दोस्के म्यूजिकल शो में जाने वाले हैं और देर रात लोटेंगे इंसास में श्वता को अपने साथ दे जाना चाहता था मगर लेकिन रात को जब वो अटाय कर आया तु आप तो घर पर थे और श्वता को मुताबबक तभी सिर्फ ग्यारा ही बज़े थे जी हाँ एक्चुली शो बीच में बंद हो गया था बीच में बंद हो गया था जी शो की जो में डांसर थी उसका फैर किसल गया और उसकी एडी में फ्रैक्चर आ गया इसके मुझे शो अधूरा चोड़ना पड़ा अचा अब आपके जो दोस्ते जिनका आप शो अटेंड करने गए इनका कौन नंबर होगा जी हां है 632 6045 6045 एप्वाइब आप से यह पूछना चाहता हूं कल जो आपका मुझेकल शो भूग वो जो कितने बजे खत्मुआ उप आप अपर पिसल आपके मिस्टर कोर्ण मैंता थांक यू अपर कोपिटिंग पिलीज बाइ इंस्वेक्टर भारत आपकी सावालों से यह लगता है कि आप मुझ पर शक कर रहे हैं राकेश बाभू शक करना हमारे प्रफेशन का एक हिस्सा सा बन गया है कभी-कभी तो मुझे खुद पर शक होता है कि वाकई ये केस में सॉल्व कर पाऊंगा या नहीं एनिहाँ जोदर जा बताईए कि आपको किसी पर शक है क्या मुझे मुझे लगता है कि मेरा कतल करनी के कोशिर भी वही कर रहा है जिससे राकेश की पहली पत्नी का कतल किया था वाट राकेश बाबू ये वाकर ये आपके पहली पत्नी का कतल हुआ था जी हाँ स्राकेश ये बताएंगे कि वो कतल कब और कैसे हुआ जी ये दो साल कमानी बात है कतल कैसे हुआ ये मैंने जानता रात को जब मैं घर वापस आया तो मुझे रश्मी की लाश बिली किसी ने उसके सीने में कंचर भूग दिया था और ये अची बित देफा कहला कि उसका कतल भी शादी के तीनचा दिन पात हुआ जोदा जी आप राकेश की पहली पत्नी को पहले सी जानती थी या नहीं मुझे मुझे रंजीत ने बताय था रंजीत जी हाँ रंजीत मेरी पहली बीवी रश्मी का भाई रंजीत अहुचा रंजीत अहुचा रंजीत अहुचा जी हाँ ओफिसर ये सचे कि मेरी बहन रश्मी का खून शादी के चोथे दिन हो गया था मिस्टर रंजीत इस केस को हमने दोबारह स्टेडी किया है तरसल इस केस के सिलसले में पुलिस को राकेश पर ही शक था लेकिन फिलाल राकेश के खिलाफ ना तो हमें कोई सुबूत मिला है और ना ही कोई गवा अलबतिर राकेश के पास एक ऐसा गवा जरूर है जो उसे बेगुना साबित कर सकता है करोणों की प्रॉपर्टी हांसिल करने के लिए एक गवा तयार करना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है वो एक बहुती चलाक और शातिर इंसान है आफिसर रंजीत बाबू अगर आपकी बेहन के कतल के जुर्म में राकेश पकड़ा जाता है तो सूरत में आपकी बेहन की पूरी की पूरी जाइदाद किसको मिलती है मैं समझ रहा हूँ ओफिसर के आप क्या कहना चाहते हैं लिकिन मैं राकेश की तरह दौलत का लाल्ची नहीं हूँ और देखी ओफिसर के इतिहास अपने आपको उफिर दोना हूँ असना फिर से एक दौलत मन लड़की के साथ जार काना तक किया और शादी कर देए असना फिर से एक दौलत मन लड़की कर दोना हूँ हुआ हे तुम है plea देहास ऊचहाता है तुमे गपास कर रहे हो तुम तुमुझे वाट दाना चाहते है य वाल consider हेल मेंको चुकत्त्त। बत अचर्ण मुझे से य्द्ः लिकिन हो गया तुम्जे माल दाना चाहते है अरे मैं तो तुम्हारा गले का पसीना पहुंचना चाहता था तुम्हें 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 दोखा हुआ है मुझे दोखा हुआ है मेरे साथ दोखा हुआ है लेकिन मैं अब अब दोखा नहीं होने दोखिया मैं यहां से चली जाओगी हमेशा के लिए हमेशा के लिए देखो श्वेता अब मैं तुमारे लिए कुछ नहीं कर सकता शादी करने का फैसला तुमने खुद किया था अब इसका नतीजा तुम खुद बुखतो कि यह आप क्या कह रहें भाया मैं ठीक है रहा हूं श्वेता अब इसकर में तुमारे लिए कोई जगा नहीं है बेदर यह होगा तुम अपने पती के पास वापस तरुजाओ वोट यू मीन उसके पास वापस तरुजाओ ताकि वुझे मार दे ओहो श्वेता ऐसी बात नहीं है ऐसे चोटे-मोटे जगडों में बार-बार घर खोड़कर भागाना यह ठीक नहीं है इसलिए यह ठीक नहीं है यह ठीक नहीं है इसलिए मैंने फैसला किया है कि मैं उससे तलाक लूँगी वाट? तलाक? हाँ भया अब अभी क्या भी वकिल को फोन कीजिए और उनसे कहीं कि आज ही राकिश को तलाका नोटिस भेजिए अगर श्वेताब भई यह आप फोन करते हैं यह मैं फोन करूँ ओके ओके अल कॉल इम आप बाइट नौ फोन लेड़ चुका है विए कि अउड़ कमाल है वाँ लेड़ होता है कभी आउन होता है अलो वाट? कहा अओ कहा? कही कहा आरहा हूँ हां बिजल्दी आरहा हूँ परभी प्रॉलम हॉई मेरा दोस्ट जीद है ना? विख एक्सिदूर अगया लट? यहा मुझे फॉरून जाना होगा लेकिन तुम फिकर मत करो वापस साथ ही में वकिल साप फॉन करो मेलीलौ वापस साथ ही में वाखिल सापको फोन करो मेनेवाल आउ टेक रेस्ट यहाँ भईया लेकिन क्यों तुमने क्या सोचा था तुम बच जाओगी नहीं श्वेता मैं तुम्हें जान से मान डालूगा राकिश तुम अब तुम्हें कोई नहीं बचा सकता श्वेता कोई नहीं किसका फोनता सर पदने शिर्वास तुम कट गया तुम बच भजरी शिर्वास्तब लें कोई उठाने रहा है वादाला को शुर्वास्तब की नंबर काहा है 670-3554 यह आग। पहुआख अवप चाहिए खज़ उनके शुआ बाख़ जनके प्यांस हाँ प्यांस ऑट हो चाहिए कि अपता चाहिए अपता हाँ प्यांस तो चाहल यपाँ टॉआ वाग। ये व्पता हाँ ठहुणार… कोई है? तरह में कोई है? हलो? एक पुची जाना दो, मैं निपत मारो, प्लीज मैं तुम्हें क्या बिगा रहा है? मेरी बातों सुनो! मेरी बातों सुनो! मेरी बास नीया रहा है! तुम बार्णल दो नहीं हो गई हो गया! मेरी बार्णल दो! मेरी प्लीज अर्णल दो, मेरी प्लीज ओड़ाए तुम्हें प्लीजर! हाओ हाओ ताम ताम एला मैं देखाओ, यहीं है वो नकापोश लेकिन यह है कौन? जी? तुम? हाँ, हाँ, ओफिसर मैंने इश्वेता के उपर कातिला नाहमला किया था और मैंने ही उसे फोन किया था क्योंकि मैं चाहता था कि राकेश से खून का बदला लो कैसा बदला? अपनी बहन रश्मी के खून का बदला इस्पेक्टर राकेश ने रश्मी को प्यार के जान में फसाया और दौलत की लालक में उससे शादी की इस्पेक्टर और उसका खून कर दिया पर भी वो बच गया जूट बोल रहा है आप मिस्टर रंजीत यह सरा सर जूट है पर सच्छाई तो यही कि आप नहीं अपनी बहन रश्मी का खून किया और उसका सुबूत है वो खंजर यह वही खंजर है मिस्टर रंजीत जिससे आपकी बहन रश्मी का खून हुआ था और उसरा खंजर जो आप देख रहे हैं यह वो खंजर है जिससे आप में श्वेता पर हमला किया था और से देखे दोनों खंजरों को इनकी बनावट से साफ पता लगता है कि यह दोनों एक ही सेख के खंजर है यही तो मैं चाहता था ओफिसर मैं यही चाहता था कि रश्मी के खून का इल्जाम राकेश पर लगे इसलिए मैंने उस खंजर का उबहू खंजर बनवाया आप चाहें तो उस खंजर बनाने वाले कारीगर से पूछ सकते हैं और आप खुद भी अगर गौर से देखेंगे तो दोनों खंजर उबहूं पादाने क्यों शुर्बास्तव मुझे ऐसा लगता जैसे मैंने इसी किसम के खंजरों का सेट कहीं कहीं देखा है कहां देखा है यादा है शुर्बास्तव मुझे आपकर तो मैं तुम्हे गलत समझा शुर्बास्ता इसने तुम्हाने गारती बिलकुल नहीं है उन हालत में अगर मैं भी होता ना तो मैं भी शायद तुम पर शक करता हूं लेकिन मैं जानता था कि तुम बेगुना हो यह बात मैं शुर्बास्ता को समझाने की कोशिच भी कर रहा था लेकिन भायां कोई भी भाई तौलत की खातर अपनी बेहन का खून कैसे कर सकता है शुर्बास्ता जी आपिने बिलकुल ठीक फरमाया आपने बिलकुल ठीक फरमाया शुर्बास्ता जी भाई अपनी कि बैन का खून नहीं कर सकतants and कि इसलिए रंजीत हो जाने भी अपनी बैन रश्मी का खून नहीं किया राट olduğunu जदन है यह के इसा हो सकता इंश्भिडिस सब रंजीत के पास से भी बिल्कुर वैसा ही खंजर बरामत हुआ ठोस के से ब्रशुमिका कट्ल जैसे मगर इनकी नकाशी में थोड़ा सा फर्क है यह देखिए और वो फर्क इस बात का सबसे बड़ा सुबूत है कि मिस्टर रंजीत आहूजा ने यह डूब्लिकेट खंजर उस कारिगर से और्डर दे के बनवाया उस कारिगर ने इस बात की तज़्दीए कर लिए लेकिन अगर रंजीत ने रिश्मी का खून नहीं किया तो फिर किस ने किया है जाहर है उस शक्स ने किया है शोड़ा जी जिसके पास इस किसम के डिजाइन के खंजर का सेट मौजूद हो वैसे शोड़ा जी अजीब इत्तफा कि आपके घर में भी बिल्कुल ऐसी ही नकाशी वाले खंजरों का एक सेट मौजूद है जिससे वो कतल हुआ तो आप यह के ना चाहते हैं कि जो खंजर फुल में इस्तमाल हुआ है वो इसेट का इसा है हो सकता है नहीं भी हो सकता है पॉसिपल इंस्पेक्टर इस एंपॉसिबल यह सेट तीन खंजर होता है अब गौड़ से देखे तो तेनों खंजर मौचोद है आप गौड़ से देखे देखे मशस्तिवाकर मैंने देखनांता है कि यह खंजरों का सेट है इसमें तीन खंजर मौजूद है लेकिन आप ने शायद गौड़ से नहीं देखा एक डिजाइन के हैं तीसरा खंजर जो डूब्लिकेट है वो थोड़ा सा छेले दा ऑफ जो ट्वाफ जो गतल के लिए इस्तेमाल किया गया था खंजर मिस्टर दुभाकर उसके हैंडल पर दूपत्यां था वैसी ही दूपत्यों के डिजाइन ये है एक पत्ती दूंब दूसरे खंजर पर एक दो पर और तीसरा खंजर जो नकली है ये एक, दो, तीन, चार पर रहे को जवाब इसका आपके पास ये सही है ये ही मिस्टर दिवाकर की वो तीसरा खंजर डुपलिकेट है जिया, इसे ओर्डर देकर बनवाय गया है ताकि सेट में एक खंजर की कमी को छुपाए जासे की देखी इंस्पेक्टर, वो सकता ही ये रंजीत की चालू उसीने खंजरों में हरापी रिखी होगी वलत, ये रंजीत ने नहीं है शुपाजी जिजी और नहीं हरा पेरी की अदेखी ना एक और अजीब इत्तफाक हुआ रंजीत आहुजाने जिस कारिगर से वो खंजर बनाया वो डुबलिकेट खंजर दो साल पहले उस कातिल ने भी उसी कारिगर से अपना वो डुबलिकेट खंजर बनवाया अब इस तीसरे खंजर को ज़रा गोर से देखिए ये है वो डुबलिकेट खंजर मैंना बड़ा आजीब सा इत्तफा मैं उस कारिगर को अपने साथ लाया हूँ मिलना चाहेंगी शिर्वास साथ सुलेमान को अंदर बुलाओ सुलेमान हाँ साथ ये वो अधिमे साथ जिनके लिए अपने खंजर बनाया था दो साल पहले उसने उसी एक खंजर के लिए अपनको पांच हजार रुपिय दिये थे सब इसलिए मैं उनका चेहरा केशा बूल सकता हूँ वो टोबिश क्या बगवास ही है भाया रश्मी का खून क्यूं करेंगे वो तो उसे चांस तक नहीं थे शायद इस आदमी को गलत फैमी हुई है दिवाकर साब को रश्मी का खतल करके क्या फायदा हो सकता था अगर आपको अभी भी ऐसा लगता है जैसे इस बंदे को जुटला कर आप कानून की आँखों में धूल चौक सकते हैं तो चुआई करके देख लिए याद में सच कहरा है ये भी सची की रश्मी का खुन में नहीं क्या अश्वेता वो थी ही इसी का बेल मैं उसे बहुत प्यार करता था बहुत प्यार करता था अगर उसने मुझे प्यार में दोगा दिया जब मुझे प्यदा चला कि उसने शादी कर दी तो मैं दिन दिन तक पाकोलों के तरह कंता रहां शराब के नश्य में डोप कया मैं और एक दिन तुम यहां और इस वक्त मैं यहां इस वक्त मैं तुमसे अपने सवाल का चरवाब मांगने आया हूँ क्यों कि यह तुमने मेरे साथ तिना पड़ा दोखा दोखा? कैसा दोखा? मैं तुमसे प्यार करता था तुम भी मुझे प्यार करते था मैं मैं और तुमसे प्यार करती थी किसने कहा? मैंने तुमसे कभी प्यार नहीं किया और अगर मैंने प्यार किया भी है सिर्व लागेर से तुमने मेरे साथ क्या? वो क्या क्या? तोखाने क्या? फ्रेमे क्या? दोखो देखो, मुझे टाइम पास के लिए एक दोस्ट जाहिए था और तो मुझे मुझे बुल गए अधिम वास, सीरिस दिवाकर, इट वस ज़स्ट टाइम पास शर्ब आती है मुझे ये सोच कर कि ऐसी दुरा के साथ में प्यार क्या प्यार करने तो क्या अधिस्व सिंदा रेने का को हाग नहीं दिवाकर! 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 नई तु मैसानी कर सकते तुम तुमसे प्यार करती हो दिवाकर देखो, देखो दिवाकर दे! दाई!! उस ने मेने पीट पे खंजर को पा आने उसके सीने मे खंचर दाटिया हिसाब बरापर कर दिया मैंने वलत जी के सीने में खंजर गौफ कर उसकी महबत हासिल नहीं की जा सकती मिस्टर दिवाकर मैंने सोना था कि महबत अंदी होती है लेकिन आज देख भी लिया रश्मी का कतल करने के बावजूद भी आप उसे हासिल कर नहीं कर भाएं मिस्टर दिवाकर अन्दा कॉंटरी ये गुना कर बैठें और उसी गुना के तहद मैं आपको गिरफ़तार करता हूँ यू आर अंडर अरेस्ट झाल झाल